पिन्मार्पा श्रीगडएचा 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 है और यदी कोई तुम्हारी आज्या का पालन ना करे और वही करे जो तुम्हें प्रिये नहीं तब तुम क्या करोगे गज्मुकासुर किसो दंड का सुवर था ये किस ने किया इतना दुसास कि दंडता नहीं गज्मुकासुर ये चुनौती का स्वर है जो मैं तुम्हें दे रहा हूं यदि साहस है तो युद्ध करो मुझसे और अपनी श्रेश्टा प्रमाणित करो चुनौतियां तो मुझे अत्यांत प्रिया है मुर्ख क्योंकि मुझे चुनौती देने वाला मृत् देना मुझे विशेशानंद देता है तो जो भी है तू कहो मैं वहां आओं या तू यहां आकर मुझसे युद्ध करेगा अब मेरावार तेरा सब्सक्राइब जाहती है संघार करेगा मुर्ख मुझे चुनोती देने का दंड तो तुझे अवश्य प्राप्त होगा इतना शीक्र नहीं गजमुखासर अभी तक मैंने पराज स्विकार नहीं कि है असूर हो इसलिए ये तो नहीं कहूंगा के अपने अंतिम समय में इश्वर का स्मरण कर लो किन्तु अत्यांत भाग्यशाली हो तुम क्योंकि अभी यही मेरे हाथो तुम्हार संधार होगा अपने प्राण त्याग निकले तैयार हो जाओ ये क्या हो रहा मेरे साथ ये किसी शक्ति का प्रियोग कर रहा है मुझे जिसने मुझे अपने प्रभाव से ही जड़ कर दिया गजमुखासर अपना अस्त्र नीचे रखो पराजय स्विकार करो इस मायावी ने तो किसी माया में पान दिया है मुझे किरसे मुक्त हो मैं मैं तुम से दुर्बल हूँ तुम मिजे हुए मैं पराजय स्विकार करता हूँ तुम मेरे सिंहासंग पे स्थापित हो जाओ, मैं तुम्हारा सेवक बनीगा तुम मेरे स्थापित हो जाओ, मैं तुम्हारा सेवक बनीगा सिन्दूरा असुर सम्राट बन गए सिन्दूरा अतिबल्शाली महानायक असुर सम्राट सिन्दूरा ये सिंगी का सभी असुरों की और से आपका अभिवादन करती है असुर महानायक सिन्दूरा की असुर सम्राट सिन्दूरा की असुर सम्राट सिन्दूरा की असुर महानायक सिन्दूरा की देव लोक में इतना प्रकाश क्यों है किस बात का उत्सब मना रहे हैं ये देवता वक्र दुंद महागाय बुथि के दरेश रिथि सिथि दाई विधन हर्ता श्री गडेश लक्ष्मी नारायन प्रम्हा वशारदा इंद्र सहित सारे देवीव देवता पारुमत्री सुथ को आशीच दे रहे कैलाश से सब प्रस्थान दे रहे दिव्यानूपंत्रिष्य उत्पन हुआ हर्षिता जंभित देखे दिनायकाः पार्यकंद महागाय बुथि के दरेश रिथिसिंद दाई विधन हर्ता श्री गडेश जय देव जय देव जय देव जय देव जय देव जय देव देवताओं में इतना उल्लास्तो इसी बात का प्रतीक है असुर सम्राठ सिंदूरा कि आपके राज्यकाल के प्रारम में ही कोई अशुभ बाधा उत्पन्द हो रही है तो तुम यहां पे इतनी हल चल क्यों मची है ग्याद करो सिंदूरा प्रस्तु थै किसी भी चनौती से संगर्ष करने के लिए युद्ध हाँ हाँ युद्ध उसी से अनंदित होते हैं हम असुर्ध युद्ध चाहता है सिंदूरा जया जब मैंने तुम्हें कहा था कि मैं पुष्ट प्ले कर आ रही हूं तो तुम मेरी थोड़ी प्रतीक्षा ही कर लेती चंपा के पुष्ट प्रिया है पार्वती को किन्तो तुमने चमेली के पंखुडियों से उसका आसन सज्जित कर दिया क्यों भला मेरे कहने पर एक ग वैसे विजया तुम्हारा वो गड़ और चंपा की पुष्पो की टलिया कहा है वहां कहा यह हमारे उपर पंखुडिया पंखुडिया उड़कर कहां से आ रही है यह डलिया मेरा मस्तक मेरे नेत्र ढग गए इससे इसमें इतनी हसने की क्या बात है अच्छा विजया दुखी मत हो अपनी चंपा के पुष्प पुना चुन लाओ तब तक मैं इस आसन को चमेली के पुष्पो से ही सज्जित करती हूँ पुत्र इन्हें प्रणाम करो यह दोनों तुम्हारी मौसी है जया और विजया मौसी? मा, मौसी कौन होती है? पुत्र मौसी वो होती है जो मा जैसे होती है मा की बेहन वो होती है मौसी तब तो यह भी मुझे उतना ही स्नेह देंगी जितना आप देती है जया मौसी यह अपनी सोन मेरी ओर क्यों मढ़ा रहा है? कितना सुखद स्पर्श है इस बालक का मेरे मन को आनंदित कर दिया इस बालक ने अपने कोमल सुखदा इस पर्श से उचित कहा था तुमने तुम्हारी मा के समान दुलार करूंगी तुम्हारा संसार भरकस नेह उडे लोंगी तुम पर पुत्र सुनाओ जो समाचार लाई हो सिंगिका महनायक असुर समराट सिंदूरा देव लोग में जुद्धिव्युद्सव की हलचल थी वो एक बालक के कारण हुई थी बालक कैसा बालक किसका बालक मेरे गुप्त चरों के अनुसार उस बालक ने कैलाश में जनम लिया है जो मुझे ग्याद हुआ है उसके अनुसार हमें उस बालक को सहचता से नहीं लेना चाहिए असुरों के लिए बहुत बड़ा संकट बन सकता है वो मुझे तो भय है कि कही उस पालक के कारण आपका शासनकार कुछी समय तक के लिए सीमित न रह जाए तर्वशक्ति शाली सर्वशक्ति मान अजय हूं मैं तीनों लोगों मैं मुझे कोई पराजित नहीं कर सकता एक बालक संकट बनेगा मेरे लिए ये कह रही हो तुम एक बालक के नाम से मुझे बैभीत करने का दुस्सा हस कैसे किया तुम ने मेरा वॉर्ट नहीं था मैं तो केवल ये कह रही थी कि शीकरे कुछ कीजिए वो बढ़ा हो जाए उससे पूर भी समाप्त कर दीजिए उस संकट को मैं अपकी शंत्रु नहीं हूँ मैं तुस्सा देव आपका हित ही जाती हूँ कारण जो भी हो तुस्सा हस्तो किया है इसने प्राण धंड दू या शमा कर दो इससे कहा जा रहे उसुर सम्राट चिंदूरा वही जहां मेरे समस्त्र प्रश्णों के उत्तर मिलेंगे तुम्हारे जैसी वृद्धा कुटिला को मार कर मैं अपने बल का अपमान नहीं करूंगा इंद्र को चाके ललकारूंगा मैं आनन्द अति आनन्द यदी देवराज मुझे उत्तेजित करेगा फिर उसे मैं अपने बल से प्रताडित करूंगा करना माता माता मैं यह पुष्प लाया हूँ इन्हें कहां रख दू आपका इस्मरण है मुझे नंदी जी उस दुर्भागी पूर्ण युद्ध के कारण कहीं इनके मन में मेरे प्रती कोई दुर्भावना तो नहीं आपने ही मुझे मेरे पिताश्री की कथा सुना कर मेरा मन रंजन किया था ना पहचानों है यह वही प्रभोशिव शंकर है जिनोंने गंगा मैया की प्रचंड और पावन जल्धारा को अपनी जटाओं में समाहित किया था अतीत के एंक में तो अच्छे बुरे सभी प्रकार के अनभव छिपे होते हैं जो अतीत में घटी बुरी घटनाओं को भुलाकर अच्छी घटनाओं का इसमरान रखे वो नकारात्मक्ता को त्याक पर सकारात्मक्ता की ओर बढ़ता है माता पार्वती के पुत्र का विप्तित भी अपनी सकारात्मक्ता के गूर से अवश्य निखरेगा पुत्र ये शिलात पुत्र नंदी हैं महादेव के वाह और उनके मुख्य गर आपने मुझे आकाश में राजा रानी का भव्य विवाह समारोह दिखाया था वो पुना दिखाये ना बड़ा आनंद आएगा अवश्य अवश्य दिखाऊंगा मैं आपको उससे भी अधिक आनंद दायक द्रिश्य दिखाऊंगा ये देखिए देखिए मा वो देखिए पिता श्री और आप और वो मैं हूँ आप दोनों के साथ आकाश में कितना आनंद आ रहा है ना कितना लुभावना द्रिश्य है मा इतना संदर द्रिश्य दिखाने के लिए आपको अनेको धन्यवाद नंदी जी कि अन्दी जी से तो ये प्रसंद होग किन्तो मैंने तो इन्हें कोई द्रिश्य नहीं दिखाया था बस युद्ध ही किया था तो मुझसे तो ये अवश्य ही रूखा बिवारी करेंगे बहुत शक्तिशाली है ना आपके सिंग मुझे आपका पराक्रम भली भाती स्मरण है किन्तो वो तब की बात थी अब तो आप मेरे मित्र बनेंगे ना कितने मीठे बोल बोलते हैं कितना सौम में है इनको शती पोचाने का प्रियास किया था मैंने विश्वास नहीं होता अब तो आप सभी मेरे मित्र बन गए है ना अब तो हम सभी साथ मिलकर क्रीडा करेंगे बहुत आनन्द आएगा क्रीडा करेंगे ना आप सभी मेरे साथ पारवदी, ये तो बड़े आनंद की बात है, कि आप हमारा पुत्र अपने परिवार से खुल मिल रहा है, सभी से मित्रवत, संबंद स्तापित कर रहा है अब मैं सदा आपके साथ रहूंगा, जब तक आप कैलाश से भली भाती परचित नहीं हो जाते, आपको एक पल के लिए भी अकेला नहीं छोड़ूँगा मैं, आपको किसी भी प्रकार के संकट में नहीं पढ़ने दूँगा मैं मुझे कुछ द्वनी सुनाई दी रही है सून जी को भी कुछ सुगंद आ रही है, मा, क्या मैं विजिया मौसी के साथ, पुछ पुछ उन्डे, जा सकता हूँ हाँ पुत्र, जाओ, किन्टु मौसी के साथ ही रहना, एक पल भी उनसे दूर होकर खोमत जाना अब मत में किसी और संक्रट में पढ़ते हुए देखना नहीं चाहती यह क्या हो रहा है? कहीं नीचे से कोई मायावी शक्ती तौक्रमन नहीं कर रहे है यह इंगर लोग पर तुम जो भी वो चले जाओ यहां से हम इंद्र लोग के प्रहरी हैं हम तुम्हें अंदर नहीं जाने देंगे बां जार मुशवलियू आचक्रमन आचक्रमन दिल्स के वित जाओ जादय, नहीं लोगका पर लोग कोई Свज्वलियू रक्षा कीजे, देवराजिंद्र रक्षा कीजे हम द्वार रक्षगों को उठाकर फेग दिया है उसने महाराज क्यासा हीन परिहास है यह कैसी असूर शक्ती है जो इंद्र लोक की सुरक्षा को ध्वस्त कर मुझे देवराज इंद्र को चुनोती देने का दुस्सास कर रही है इंद्र लोक पर किसका आक्रमण है कौन है यह जो मेरे इंद्र लोक के भीतर आकर ना की महिमा को नष्ट प्रस्ट कर रहा है कौन है यह तो यहां के वातावरन को प्रदूश्यत कर रहा है कौन है यथा शीग्र सुंदर्वन जाकर वहां के स्वादश फल्ली पर आई अब मुझसे अपना पचाओ करना चाहते हो तो मेरे प्रश्न का उत्तर दो क्या कर रहे थे तुम सभी देवता कहलाश पर बताओ अन्यथा कर दो